उधर केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान ने केजरीवाल को लिखी चिट्ठी लिखी है और दिल्ली सरकार ने BIS की रिपोर्ट पर सवाल भी उठाए हैं।
सबको साफ पानी मिलना केंद्र और राज्य सरकार की जिम्मेदारी है। दिल्ली सरकार के सुझाव पर पानी की जांच के लिए टीम बने, यह भी कहा गया है।
दिल्ली के वायु प्रदूषण के बाद अब दिल्ली के जल को लेकर बहस शुरू हो गई है। हमारे साथ केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान जी हैं, उनसे बात करते हैं। रामविलास जी, दिल्ली के पानी को लेकर एक नई बहस की शुरुआत आपके बयान के बाद हो गई है।
नहीं, बयान हमारा कुछ नहीं है। हमारा हमारा हम तो हम शुरू से ही हमारा एक मकसद रहा है, हम सतहत्तर से आए हैं और पूरे देश में जहाँ जहाँ जाते हैं सब जगह जो है जो नल का पानी, प्रधानमंत्री जी ने कहा कि 2024 तक हर घर में नल लगा देंगे और स्वच्छ पानी मिलेगा, तो हम हम उसी पर जो है सो हम, हमने सोचना शुरू किया कि साहब नल का पानी तो जा रहा है, लेकिन जो हालत है सब जगह का वो सही नहीं है। और दिल्ली का तो यहाँ रहते हैं हम, अपने नल में जा कर के देखते हैं, कभी नीला पानी निकलता है, कभी पीला निकलता है। उसके बाद जो है जब हमने अपना ऐप शुरू किया, कंज्यूमर ऐप, तो सब जगह शिकायत आने लगी सब जगह से कि साहब पानी की हालत क्या कहते हैं कि हम लोग तो गरीब लोग हैं, पीते नहीं हैं, बड़े लोग तो आरओ लगा लेते हैं, कुछ लगा लेते हैं। तो सब जगह से जमुना पार इलाके से कि जगह जगह शिकायत आने लगी। तो फिर हमने कहा कि आप लोग जिसको शिकायत है भेजिए। तो ग्यारह जगह से लोगों ने बोतल जो है पानी जो है सो भेज दिया, टेप अथी भी Video भी भेज दिया कि कैसे पानी निकलता है, कैसा निकलता है। तो ग्यारह जगह से डिफरेंट एरिया से सौ सौ लीटर पानी जो है सो लिया, बारह नंबर का भी लिया हमारे यहाँ से भी, वहाँ आपके कृषि भवन से भी लिया, जमुना पार के लिए भी लिया, बुरारी से लिया, नंदनगर, काफ़ी जगह से। तो मैं फिर कहना, मैंने कहा कि देखो हम केजरीवाल जी से हमारा कोई बुरा संबंध नहीं है, हम कोई कभी राजनीति भी नहीं करते हैं, हम तो गरीब घर से आए हैं। हमारा एक ही मकसद है कि गरीब को पानी मिले। जमुना पार के इलाका में गरीब लोगों के बस्ती में चले जाइए, बेचारे को पानी मिलता नहीं है, बच्चा बीमार पड़ जाता है, गर्म पानी करके पिलाता है।
छोटे से ब्रेक के लिए रुकना है, फौरन वापस लौटेंगे।